ये है देश का पहला स्माल्ट विलेज धनोरा जो की राजस्तान में धूलपुर जिले में आता है इस गाउं से एक नाला बहता था वह पूरी तरह से खत्म हो गया था लोगों ने उसके उपर अपना कब्जा कर लिया था इस गाउं को स्माल्ट विलेज बनाते समय रचनात्मक तरीके से काम किया गया इस रचनात्मक धाचे में आता है ग्रीन फिल्ड जिसके तहत वाटर कंजर्वेशन किया गया वाटर कंजर्वेशन करते समय ध्यान रखा गया कि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को सिंचाई का लाब हूँ रिवर लिंकिंग जैसे इस गाउं में परकोलेशन टैंक जोड कारेकरम हाथ में लिया गया इसकी इंजिनेरिंग डिजाइन प्रोपेसर प्रियानन आगले ने बनाई गाउं के सुपुत्र डॉक्टर सत्यपाल सिंग मीना जोकी IRS ओफिसर है जिनकी तिवर इच्छा के करण और गाउं के प्रतिलगाव के करण यह कारिय सफल हो पाया इन्होंने गाउं के लोगों को इस काम का महत्व समझाया और आम सहमती से लोगों को समझा कर गाउं में परकोलेशन टैंक और उसको जोडने वाली ठाई किलुमेटर लंभी, 12-15 फिट चवड़ी और 10-12 फिट गहरी कैनल बनाईगे और इस काम से एक बार में लगबग 100 MLD पानी जमीन में रिचार्ज होता है बारिश के दिनों में लगबग 4 बार यह रिचार्ज होता है याने की जमीन में 400 MLD पानी रिचार्ज होता है इस काम को इको निर्स फाउंडेशन, कोकोकुला फाउंडेशन, स्तानिक प्रशासन और लोगों की मदद से यह काम सफल हुआ इसके करण गाउं में आर्थिक उन्नती का रास्ता खुल गया और पर्यावरन संतुलन का काम भी साध्य हुआ शायद ही देश में ऐसा कोई गाउं हो जहां इतने बड़े पैमाने पे वाटर कंजर्वेशन का काम हुआ झाल झाल झाल